अवजानन्ति मां मूढ़ा मानुषीं तनुमाश्रितम परम भावम अजानन्तो मम भूत महेश्वरम। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के नौवें अध्याय का ग्यारहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अवजानन्ति मां मूढ़ा, अर्थात नीचे जानते हैं मुझे मूर्ख, मानुषीम तनुमाश्रितम, अर्थात बुद्धि वाले तन के लिए आश्रित, परम भावम अजानंतो, अर्थात परम भाव को नहीं जानते हैं, मम भूत महेश्वरम, अर्थात मेरा भूतों के महेश्वरों को। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि जो मूर्ख व्यक्ति होते हैं वह ऐसा मानते हैं कि मैं किसी एक तन में आश्रित यहाँ नीचे उपस्थित हूँ और वो मेरे परम भाव को नहीं जानते जो कि सभी भूतों का महेश्वर है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण एक ऐसी भूल के बारे में अर्जुन को बता रहे हैं जो कि लगभग सभी आस्थाओं के लोग करते हैं, और वो ये है कि लोग परमेश्वर को एक किसी शरीर तक सीमित कर देते हैं या उसे किसी एक स्थान पर स्थित कर देते हैं। तो आपने देखा होगा कि कैसे लोग ऐसे ही कहते हैं कि अरे परमेश्वर तो ऊपर कहीं स्थित है और वहाँ से वह हम सभी को देख रहा है और हम जिस प्रकार के भी कार्य करते हैं उसका वो मूल्यांकन करता है और उसी के आधार पर वो हमें अपने कार्यों का फल प्रदान करता है। तो पहले तो वो इस प्रकार से सोचते हैं कि ईश्वर कहीं तो ऊपर स्थित है और किसी एक शरीर में स्थित है। आगे फिर वो क्या करते हैं कि वो ईश्वर पर मनुष्यों के जो, जो विशेषताएं होती हैं उनको उस पर प्रक्षेपित करते हैं। तो ऐसे ही कहते हैं कि अरे यदि तुम उसकी पूजा करोगे तो वह तुम्हें पुरस्कार देगा, यदि तुम उसकी पूजा नहीं करोगे तो वह तुम्हें दंडित करेगा, या तुम यदि किसी और देव की पूजा करोगे तो वह तुम्हें दंडित करेगा। तो तुम्हें जो है जैसे मनुष्य होते हैं कि मनुष्य जो दूसरों से यही चाहते हैं कि वह उनकी पूछ हो, उसी प्रकार से परमेश्वर जो है वह भी अपनी पूछ चाहता है और तुम उसको जो है उसकी उसकी लल्लो चप्पो करो और इस प्रकार के कार्य करो। तो इस प्रकार से फिर लोग ऐसे करने लगते हैं। और होता ही है कि लोग फिर मंदिरों में जाएंगे, मंदिरों में जाकर कुछ कुछ चढ़ाएंगे, स्वयं चाहते हैं अपने लिए, उससे प्रेम नहीं करते, स्वयं के लिए कुछ चाहते हैं और फिर केवल परमेश्वर को खुश करने के लिए जो है मंदिरों पर फूल चढ़ाएंगे। मन में क्या चल रहा है उससे उन्हें कोई लेना देना, लेना देना नहीं होता, बस मूर्ति के आगे जो है उन्हें कुछ रखना होता है, या मस्जिद में भी जाएंगे तो मस्जिद में भी कुछ इसी प्रकार से के कार्य उनको करने होते हैं। कहीं सभी आस्थाओं में वास्तव में इसी प्रकार के कार्य करते हैं कि मन में क्या चल रहा है वो उन्हें, उनसे कोई अर्थ नहीं उनको, वो सोचते हैं कि परमेश्वर तो बाहर कहीं है और बस उसे दिखाने के लिए जो है हम कुछ कर रहे हैं। तो ये जो मूर्खता वाली बात होती है इसके बारे में यहाँ पे श्री कृष्ण कह रहे हैं कि लोग जो होते हैं वह परमेश्वर को ऐसे किसी शरीर में स्थित मान लेते हैं और किसी स्थान पर स्थित मान लेते हैं और फिर जो है वो उसके परम भाव को नहीं जान पाते कि वह तो वास्तव में सभी भूतों का ईश्वर है। तो वास्तव में तो परमात्मा जो है वो हम सभी के भीतर स्थित है, हमें बाहर जाने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, वो तो हमारे भीतर स्थित है। किंतु लोग ऐसा समझ नहीं पाते और इसके विपरीत जो है कार्य ऐसे ही करते हैं कि वह सीमित है। अब आप ही सोचिए कि यदि ईश्वर किसी एक स्थान तक सीमित होता या किसी एक शरीर तक सीमित होता तो वह फिर उस स्थान या उस शरीर से बंध जाता, जबकि श्री कृष्ण तो कह ही चुके हैं कि मैं तो किसी भी वस्तु से या किसी भी स्थिति में बंधता नहीं हूँ। तो अर्थात श्री कृष्ण जो हैं वह तो वो वो तो अनंत है, सभी जगहों पर है, सभी स्थानों पर है, सभी भूतों में है और उसके परे जो कुछ है उसमें भी है वो तो। तो इस कारण से हम उसे सीमित नहीं कर सकते। हम ये नहीं कह सकते कि वह केवल एक किसी स्थान तक सीमित है या वह किसी एक शरीर तक सीमित है, वह तो अनंत है। और हम जब कभी भी उसको किसी एक प्रतीक के द्वारा परिभाषित करने का प्रयास करते हैं या उसका तादृश्य चित्रण करते हैं किसी कि वह ऐसा है या वह ऐसा है, तो वो केवल हमारे लिए एक साधन होता है ताकि हम उसका उपयोग करके उसकी पूजा कर सकें, क्योंकि हम स्वयं में सीमित हैं और क्योंकि हम सीमित हैं तो इस कारण से हम असीमित की कल्पना नहीं कर सकते ऐसे। तो इसलिए अपने जीवन में अपने आचरण को उचित करने के लिए हम केवल एक उपकरण के रूप में उसका तादृश्य चित्रण करते हैं ताकि हम उसका उपयोग कर सकें। हमारे जीवन में जब हमें कोई भी समस्या उत्पन्न हो तो उसके संदर्भ में हम, उस दृश्य के संदर्भ में हम अपने कार्यों को कर सकें। तो जैसे यदि आप देखें तो भौतिक शास्त्र में जब आप ऊर्जा को पढ़ना चाहते हैं या उसके बारे में कुछ भी आप गणना करना चाहते हैं तो आप उसे एक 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 सिंबल से आप उसको दर्शाते हैं और वो जो सिंबल होता है या वो जो प्रतीक होता है वह अक्षर ई होता है। तो आप अक्षर ई के द्वारा कहते हैं कि अच्छा ये ई है, ये एनर्जी है, जो मास है वो एम है और जो वेलोसिटी है वो वी है। तो आप इस प्रकार से जो है इन सभी इन सभी प्रतीकों का उपयोग करते हैं अपनी गणना करने में। इसका अर्थ ये नहीं है कि ई जो है वो वास्तव में ऊर्जा है, एम जो है वो वास्तव में मास है, वी जो है वास्तव में वेलोसिटी है। वो तो बाहर आपके जो संसार है उसमें चल रही जो गतिविधियां हैं उनमें सन्निहित है। आप केवल उनका उपयोग करते हैं प्रतीक के रूप में। अब केवल एक मूर्ख छात्री होगा जो कि बोलेगा कि अच्छा ये ई, जहाँ पे आपने जो ई लिखा हुआ है यही ऊर्जा है, ये केवल मूर्ख छात्री होगा ना जो ऐसे सोचेगा। तो ठीक इसी प्रकार का कार्य हम करते हैं जब हम प्रतीक को बोलने लगते हैं कि ये जो है ये ही परमेश्वर है, तो वो प्रतीक परमेश्वर नहीं है। प्रतीक परमेश्वर का केवल एक रूप है। परमेश्वर तो अनंत है और परमेश्वर इस ऐसे आपको सामने दिखेगा नहीं इस प्रकार से, केवल प्रतीक आपको दिखेगा। और वो प्रतीक जो है उसका उपयोग आप कर सकते हैं। तो यही बात है जो कि लोग मूर्खता में करते हैं। लोग यही सोचते हैं कि श्री कृष्ण जो थे वो कभी किसी समय पर एक एक कोई व्यक्ति थे जो कि कहीं ना कहीं जन्म उन्होंने लिया, किसी न किसी परिवार में वो पले बढ़े, किसी स्थान पर वो अपना जीवन उन्होंने यापन किया, उन्होंने इस इस प्रकार के कार्य किए। तो इस प्रकार से सोचना कि यही वास्तव में श्री कृष्ण है और श्री कृष्ण कुछ नहीं है, ये एक बहुत ही मूर्खता वाली बात होगी। वास्तव में ये प्रतीक हैं, केवल आपको विचार समझाने के लिए ये प्रतीक, प्रतीकों का उपयोग किया गया। यदि आप कहते हैं कि श्री कृष्ण केवल एक व्यक्ति थे, तो अब आप ही सोचिए कि वो अपनी एक छोटी उंगली पर एक पर्वत को कैसे उठा सकते हैं। कोई भी व्यक्ति के एक छोटी उंगली पर पर्वत को उठा सकता है? नहीं उठा सकता। आप कैसे उठा सकता है कोई? नहीं उठा सकता ना। यानी वो आप उसको यदि आप भौतिकी के जो नियम है उनका अनुसार देखें तो नहीं कर सकता है वो। तो ये एक प्रतीक है। ठीक इसी प्रकार से श्री राम जो है वो भी एक प्रतीक है, हनुमान जी जो है वो भी एक प्रतीक है, बाकी जितने भी हमारे देवी देवता हैं सभी वास्तव में प्रतीक हैं। वास्तव में आप सभी राम हैं, आप सभी कृष्ण हैं, आप सभी हनुमान हैं। ये जो भी दिव्यताएं हैं ये हम सभी के भीतर हैं, हम केवल प्रतीकों के द्वारा उन्हें दिखा रहे हैं। जैसे रामायण में यदि आप वाल्मीकि रामायण पढ़ें तो वहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि रामो सत्पुरुषो लोके बोला हुआ है, अर्थात राम लोक में सत्पुरुष है। तो कोई भी जो सत्पुरुष इस लोक में है वह वास्तव में राम है। राम वो प्रतीक है जो कि उस सत्पुरुष को दर्शाता है। यदि आप सत्पुरुष हैं, यदि आप अच्छे कार्य करते हैं जीवन में, तो आप राम हैं। और आपको दर्शाने का, इसको दर्शाने का प्रतीक है राम, जो कि रामायण के राम है। तो उसको हमें समझना चाहिए। जैसे हनुमान हो गए, हनुमान वास्तव में तो एक अनुशासित मन को दर्शाते हैं। अब यदि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको कि हनुमान के बारे में कुछ नहीं पता है और मैं उसको बोलूँ कि 5000 बीसी में एक ऐसा वानर हुआ करता था जो कि कई मील तक छलांग लगा सकता था, जो कि अपने तन को बड़ा कर सकता था, बहुत इतना बड़ा विशाल काय भी बन सकता था, और जब उसका मन करे तब वो छोटा भी हो सकता था। तो ऐसा व्यक्ति मुझे क्या बोलेगा? मुझे मूर्ख ही तो बोलेगा, क्योंकि ऐसा वास्तव में नहीं होता, ऐसा नहीं होता। आप कैसा शरीर ऐसा कैसे एक्सपैंड और कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा आपका, या आप ऐसे कैसे ऐसे छलांग लगा दोगे इतने लंबे? किसी को देखा कभी छलांग लगाते हो? जब आपने देखा ही नहीं तो आप कैसे मान सकते हो इसको? ये तो अंधविश्वास हो गया। तो मूर्ख जो होते हैं वो इसी प्रकार से सोचते हैं, जबकि जो ज्ञानी व्यक्ति होगा वो समझेगा कि हनुमान वास्तव में एक अनुशासित मन का प्रतीक है। जो अनुशासित मन होता है वह अपनी इच्छा के अनुसार बड़ा भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है, वो अपनी इच्छा के अनुसार एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी जा सकता है। और यही तो कारण है कि राम को राम बनाया तुमने करके बोला जाता है हनुमान को। जो भजन है हनुमान लला, उसमें यही बोला कि राम को राम बनाया तुमने, अर्थात सत्पुरुष जो होता है उसको सत्पुरुष एक अनुशासित मन ही बनाता है। जब तक आपका मन अनुशासित नहीं है तब तक आप सत्पुरुष नहीं बन सकते। तो ये भी एक प्रतीक है यहाँ पे। तो जब किसी व्यक्ति को आप इस प्रकार से समझाओगे राम के बारे में या हनुमान के बारे में, तब तो वो मुझे समझेगा ना कि हाँ ये व्यक्ति कुछ ठीक बता रहा है। किंतु जो मूर्ख होते हैं वो ऐसे ही सोचते हैं कि नहीं जी राम वास्तव में कोई व्यक्ति थे जिन्होंने ऐसे कार्य किए, हनुमान वास्तव में एक वानर थे जिन्होंने ऐसे कार्य किए, श्री कृष्ण वास्तव में कोई व्यक्ति थे जो कि इन्होंने ऐसे कार्य किए। अब ऐसे जब आप बोलोगे और फिर उन्होंने की जो की जो क्रियाएं हैं उनको आप ऐसे मानोगे कि वास्तव में हुई थी ऐसे, वास्तव में हनुमान जी बड़े जाते थे छोटे जाते थे, वास्तव में श्री कृष्ण ऐसे हनु पहाड़ को हाथ पे एक उंगली पर उठा लेते थे।
वास्तव में सब कुछ हो जाता था। तो फिर निश्चित सी बात है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि थोड़ा तर्क के अनुसार रहता है या जो व्यवहारिक जीवन में जीता है, वह आपसे दूर ही होने लगेगा और बोलेगा कि अरे यार ये तो मूर्ख व्यक्ति है। तो यही तो कारण है कि बहुत से लोग धर्म से दूर चले जाते हैं, क्योंकि वो जब ऐसे लोग ऐसे मूर्ख जो होते हैं वह बोलते हैं कि नहीं ये वास्तव में हुआ था, और फिर वो दूसरों को भी चाहते हैं कि ऐसे ही हुआ था, यही मानो तुम, तो निश्चित ही बात है कि लोग जो है फिर दूर होने लगेंगे। तो ऐसा ही होता है हमारे साथ में। तो हमें इन्हें ठीक प्रकार से समझना चाहिए। जो मूर्ख होता है वो इन विचारों को ठीक प्रकार से तो समझता नहीं है और ये चाहता है कि सब लोग जो है मेरी बात माने जो मैं कह रहा हूँ। तो ऐसे ही वास्तव में समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो मूर्ख व्यक्ति जो होता है वो ऐसे ही सोचता है। श्री कृष्ण जो है वो श्री कृष्ण का नाम कृष्ण है, काला काला अर्थात जो अव्यक्त है, जो हमारे पास में भावनाएं आती हैं वो अव्यक्त से ही आती हैं, जो दिव्य भावनाएं आती हैं, जो वास्तविक ज्ञान हमारे पास होता है वो अव्यक्त से ही आता है। तो वो अव्यक्त वास्तव में श्री कृष्ण है। अर्जुन जो है वह एक सामान्य व्यक्ति है और उसके भीतर उपस्थित दिव्यता जो है वह श्री कृष्ण है। और जब दिव्यता के अनुसार व्यक्ति अपना कार्य करता है तो वो दिव्य उसका सारथी हो जाता है। यही है अर्जुन के सारथी श्री कृष्ण। और जो रथ है वह जीवन यात्रा है। व्यक्ति जो अपनी जीवन यात्रा कर रहा है वह उस रथ में कर रहा है। तो ये सभी प्रतीक हैं, हम सबको अपने जीवन में अच्छे कार्य करने के लिए उपयोग में आने वाले प्रतीक हैं ये सब। आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये जीवन में वास्तव में हुए थे। मैंने ऐसा पहले भी एक वीडियो बनाया जब मैंने बोला कि आप कैसे कह सकते हो कि ये वास्तव में हुए थे ये सारे कार्य, ये केवल प्रतीक है। तो बहुत सारे लोग मुझ पर गुस्सा हो गए थे कि आप ऐसा कैसे बोल सकते हो, आपने तो हमारे भगवान झूठे सिद्ध कर दिए। अरे भैया, भगवान झूठे सिद्ध नहीं किए, आपको भगवान ठीक से समझाए कि क्या है, लेकिन लोगों के नहीं समझ में आता। फिर भी लोग फिर भी मूर्खता वाली बातें करेंगे, नहीं जी ये सही में थे, वास्तव में थे, वास्तव में थे, वास्तव में थे। अरे मूर्ख, कहाँ तुम जा रहे हो यार, किन चक्करों में पड़ रहे हो। और आज के समय तो लोग ऐसे भी आ गए हैं जो बोलेंगे कि नहीं जी रामायण तो पाँच हज़ार बीसी पहले हुआ था जी, और जो महाभारत है वो उस समय पर हुई थी, कभी इस समय पर हुई थी, रामायण उस समय पर कभी हुई थी। अरे यार कहाँ किस चक्कर में पड़ रहे हो तुम, ये सब तुम्हारे भीतर है, ये सब प्रतीक है वास्तव में, लेकिन लोग नहीं समझते इस बात को। तो यहाँ पे श्री कृष्ण वास्तव में वही बोल रहे हैं। अब होता क्या है कि क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात को नहीं समझते, इस कारण से जो धर्म ग्रंथ समझाने वाले लोग होते हैं उनमें भी इतनी इतना साहस नहीं होता कि वो ये बोल सकें कि देखो ये ऐसा है, क्योंकि फिर लोग चिढ़ने लगेंगे उनसे कि लोगों को भी तो अपने अनुयायी चाहिए होते हैं ना, लोगों को अपने अनुयायी चाहिए, तो वो लोगों को वही सुनाना चाहते हैं जो लोग सुनना चाहते हैं। और लोग यही सुनना चाहते हैं कि जी हमारे भगवान सच्ची में थे, वास्तव में थे, तुम्हारे भगवान झूठे हैं, हमारे भगवान वास्तव में थे। अब जैसे आप यदि क्रिश्चियनिटी में जीसस क्राइस्ट को देखें तो जीसस क्राइस्ट भी ऐसा ही विचार है, वो भी एक विचार है वास्तव में। मुझे नहीं लगता कि वास्तव में कोई जीसस क्राइस्ट हुआ करते थे ऐसे कोई जीवन में, लेकिन हिंदू बोलेगा तुम्हारे जीसस क्राइस्ट नहीं थे, और क्रिश्चियन बोलेगा नहीं तुम्हारे कृष्ण भगवान नहीं थे। अरे कहाँ किन चक्करों में पड़ रहे हो यार। तो इन सब चीज़ों से दूर रहिए। यहाँ पे श्री कृष्ण स्पष्ट बोल रहे हैं आपको कि केवल मूर्ख ही जो कि ऐसा सोचते हैं कि मैं ऐसे शरीर में आश्रित होकर यहाँ नीचे हूँ। जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो जानते हैं कि ये प्रतीक हैं जो कि हमें बताए जा रहे हैं ताकि हम अपने जीवन को ठीक प्रकार से चला सकें। तो ज्ञानी बनिए और ठीक प्रकार से समझिए इनको। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।